Hello hello and welcome to mission study. आज से हम एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज हम भारत के महान सम्राट सम्राट कृष्णदेव राय का इतिहास पढ़ेंगे। आज का हमारा टॉपिक है कृष्णदेव राय का इतिहास। भारत भारत के महान सम्राट सम्राट कृष्णदेव राय। सबसे पहले हम सम्राट कृष्णदेव राय का पूरा नाम जानेंगे। सम्राट कृष्णदेव राय का पूरा नाम था कृष्णदेव राय। यदि हम उनके जन्म की बात करें, सम्राट कृष्णदेव राय का जन्म की बात करें तो उनका जन्म 16 फरवरी 1471 ईस्वी को हुआ था। यदि हम सम्राट कृष्णदेव राय की मृत्यु तिथि की बात करें तो उनकी मृत्यु तिथि है पंद्रह ईसा पूर्व। सम्राट कृष्णदेव राय ने लगभग अट्ठावन वर्ष तक उनकी उम्र थी। यदि हम सम्राट कृष्णदेव राय की उपाधि की बात करें तो उनकी उपाधि थी आंध्र भोज, अभिनव भोज, आंध्र पितामह आदि। उनकी कुछ उपाधियां थी सम्राट कृष्णदेव राय की। पहली थी जैसे आंध्र भोज, उन्हें आंध्र का भोज कहा जाता था, उन्हें अभिनव भोज भी कहा जाता था और उन्हें आंध्र पितामह भी कहा जाता था। यदि हम सम्राट कृष्णदेव राय के शासन की बात करें तो उनका शासन था 1509 ईस्वी से पंद्रह ईस्वी पूर्व। लगभग उन्होंने 20 वर्ष तक शासन किया। सम्राट कृष्णदेव राय ने 20 वर्ष तक शासन किया। अट्ठावन उनकी कुल उम्र थी जिसमें उन्होंने 20 वर्ष शासन किया। यदि हम सम्राट कृष्णदेव राय की धार्मिक मान्यता की बात करें तो वे वैष्णव धर्म के प्रतिपादक थे, वे वैष्णव धर्म को मानते थे। यदि हम सम्राट कृष्णदेव राय के सुधार परिवर्तन की बात करें, उनके द्वारा क्या-क्या कार्य किए गए, सबसे पहले आता है कृष्णदेव ने बंजर एवं जंगली भूमि को कृषि योग्य बनाने का प्रयत्न किया। सम्राट कृष्णदेव ने बंजर भूमि एवं जंगली जंगली भूमि को कृषि योग्य बनाने का प्रयत्न किया तथा विवाह कर जैसे अलोकप्रिय कर को समाप्त किया। विवाह के रूप में लिया जाने वाला यह एक अलोकप्रिय कर है जिसे सम्राट कृष्णदेव राय कृष्णदेव राय द्वारा समाप्त किया गया। सम्राट कृष्णदेव राय के पूर्व अधिकारी थे वीर नरसिंह। यदि हम सम्राट कृष्णदेव राय के वंश की बात करें, उनका वंश था तुलु वंश। सम्राट कृष्णदेव राय तुलु वंश के शासक थे। यदि हम सम्राट कृष्णदेव राय से संबंधित लेख की बात करें तो उनसे संबंधित लेख थे विजयनगर साम्राज्य। विजयनगर साम्राज्य से संबंधित लेख था।
यदि हम सम्राट कृष्णदेव राय के विशेष में बात करें तो उनके विशेष में आता है, बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी में कृष्णदेव राय को भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक बताया है। तुजुक ए बाबरी यह जो ग्रंथ है, यह जो आत्मकथा है, यह यह जो आत्मकथा है यह लाहौरी द्वारा लिखी गई थी, अहमद हमीद लाहौरी इनके द्वारा तुजुक ए बाबरी लिखी गई थी। अहमद हमीद लाहौरी जो कि अहमद जो हैं अहमद लाहौरी, यह जो थे उन्होंने तुजुक ए बाबरी लिखी थी, जो कि अबुल फजल के शिष्य थे। अकबर के उन्होंने ग्रंथ लिखा था अकबरनामा। अकबरनामा जिन्होंने लिखा उनका नाम था अबुल फजल, और अबुल फजल के शिष्य थे अहमद हमीद लाहौरी, जिन्होंने तुजुक ए बाबरी लिखी थी। इसमें बताया गया है कि बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी में कृष्णदेव राय को भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक बताया। यदि हम सम्राट कृष्णदेव राय की अन्य जानकारी की बात करें तो कृष्णदेव राय तेलुगु साहित्य का महान विद्वान था। कृष्णदेव राय जो थे वे तेलुगु साहित्य, दक्षिण भारत में तेलुगु साहित्य, तेलुगु साहित्य तेलंगाना के महान विद्वान थे। उसने तेलुगु के प्रसिद्ध ग्रंथ अमुक्त माल्यद या विश्ववित्तीय की रचना की। कृष्णदेव राय के द्वारा ग्रंथ है अमुक्त माल्यद। अमुक्त माल्यद की रचना कृष्णदेव राय द्वारा की गई और विश्ववित्तीय की रचना भी कृष्णदेव राय ने ही की थी। उसकी यह रचना तेलुगु के पांच महाकाव्यों में से एक है। यदि हम भारत के सर्वाधिक शक्तिशाली शासक कृष्णदेव राय की बात करें तो उनका शासनकाल था 1509 से पंद्रह ईस्वी पूर्व। कृष्णदेव राय भारत के सर्वाधिक शक्तिशाली शासक थे। उसके शासनकाल में विजयनगर ऐश्वर्य एवं शक्ति के दृष्टिकोण से अपने चरमोत्कर्ष पर था। यदि हम उनके शासनकाल की बात करें, उसके शासनकाल के समय विजयनगर साम्राज्य जो था वह चरम उत्कर्ष पर था। वह शक्ति की दृष्टि से, ऐश्वर्य की दृष्टि से उस समय चरम उत्कर्ष पर था। कृष्णदेव राय ने अपने सफल सैनिक अभियानों के अंतर्गत 1509 से 1510 ईस्वी में बीदर के सुल्तान महमूद शाह को अदोनी के समीप हराया। यदि हम कृष्णदेव राय की उपलब्धियों की बात करें तो उन्होंने 1509 से 1510 में बीदर के मुल्तान सुल्तान महमूद शाह को बीदर के सुल्तान महमूद शाह को अदोनी के समीप हराया।
1510 ईस्वी में उसने अमुतुर के विद्रोही सामंत को पराजित किया। उनकी एक और बड़ी उपलब्धि थी कि उन्होंने 1510 ईस्वी में उसने अमुतुर के विद्रोही सामंत को पराजित किया। 1512 ईस्वी में कृष्णदेव राय ने बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल खां को परास्त कर रायचूर पर अधिकार किया। यदि हम सम्राट कृष्णदेव राय की एक और उपलब्धि की बात करें तो उन्होंने 1512 ईस्वी में उन्होंने बीजापुर के शासक यूसुफ आदिल खां को भी पराजित किया। तत्पश्चात गुलबर्गा के किले पर अधिकार कर लिया। उनकी एक और बड़ी उपलब्धि थी कि उन्होंने गुलबर्गा के किले पर भी अधिकार किया। उसने बीदर पर पुनः आक्रमण कर वहां के बहमनी सुल्तान महमूद शाह को बरीद के कब्जे से छुड़ाकर पुनः सिंहासन पर बिठाया। अब बीदर के बारे में बताया गया है कि उन्होंने बीदर पर पुनः आक्रमण किया और वहां के बहमनी सुल्तान थे महमूद शाह, उनको जो है उन्होंने बरीद बरीद के कब्जे से छुड़ाकर उन्होंने पुनः बीदर के सिंहासन पर बैठाया और साथ ही यवन राज स्थापनाचार्य की उपाधि धारण की। उन्होंने एक उपाधि धारण की थी, इसी वजह से उनकी एक उपाधि थी यवन राज स्थापनाचार्य की उपाधि। सम्राट कृष्णदेव राय को स्थापनाचार्य की उपाधि से नवाजित किया गया। 1513 से 1518 ईस्वी के बीच कृष्णदेव राय ने उड़ीसा के गजपति शासक प्रतापरुद्र देव से कम से कम चार बार युद्ध किया। इनकी एक और बड़ी उपलब्धि है सम्राट कृष्णदेव राय की कि उन्होंने 1513 से 1518 ईस्वी के बीच कृष्णदेव राय ने उड़ीसा के गजपति शासक प्रतापरुद्र देव से कम से कम चार बार उन्होंने युद्ध किया और उसे हर बार पराजित किया। उन चारों ही युद्धों में उन्होंने कृष्णदेव राय ने प्रतापरुद्र देव को पराजित किया। चार बार के पराजय से निराश प्रतापरुद्र देव ने कृष्णदेव राय की संधि से प्रार्थना कर उसके साथ अपनी पुत्री का विवाह कर दिया। प्रतापरुद्र देव जो थे उन्होंने कृष्णदेव राय की संधि के प्रार्थना कर उन्होंने अपनी पुत्री का विवाह कृष्णदेव राय से कर दिया। गोलकुंडा के सुल्तान कुली कुतुब शाह को कृष्णदेव राय ने सालुवतिम के द्वारा परास्त किया। एक और बड़ी उपलब्धि है कृष्ण कृष्णदेव राय की, उन्होंने गोलकुंडा के सुल्तान थे कुली कुतुब शाह। गोलकुंडा के सुल्तान थे कुली कुतुब शाह को कृष्णदेव राय ने सालुवतिम के द्वारा परास्त किया। कृष्णदेव राय का अंतिम सैनिक अभियान बीजापुर के सुल्तान इस्माइल आदिल शाह के विरुद्ध था।
यदि हम देखें तो कृष्णदेव राय का अंतिम सैनिक अभियान बीजापुर के सुल्तान इस्माइल आदिल शाह के विरुद्ध था। उसने आदिल को परास्त कर गुलबर्गा के प्रसिद्ध किले को ध्वस्त कर दिया। सम्राट कृष्णदेव ने आदिल को परास्त कर गुलबर्गा के प्रसिद्ध किले को ध्वस्त कर दिया और 1520 ईस्वी तक कृष्णदेव राय ने अपने समस्त शत्रुओं को परास्त कर अपने पराक्रम का परिचय दिया। स्थापनाचार्य की उपाधि धारण की। सम्राट कृष्णदेव राय ने स्थापनाचार्य की उपाधि धारण की। 1513 ईस्वी में उन्होंने उड़ीसा पर आक्रमण कर किया और उदयगिरी के प्रसिद्ध दुर्ग को जीता। उनकी कुछ उपलब्धियां और हैं, शेष हैं उनकी कुछ उपलब्धियां। इसमें बताया गया है कि 1513 ईस्वी में उन्होंने उड़ीसा पर आक्रमण किया और उदयगिरी के प्रसिद्ध दुर्ग को जीता। वैसे तो सन 1510 ईस्वी में सम्राट कृष्णदेव राय का राज्याभिषेक विजयनगर साम्राज्य के लिए एक नए जीवन का प्रारंभ था, किंतु इसका उद्भव तो सन 1336 ईस्वी में ही हुआ था। कहते हैं कि विजयनगर साम्राज्य के प्रथम शासक हरिहर तथा उनके भाई बुक्का राय भगवान श्री कृष्ण के भक्त थे। कई बार एग्जाम में यह वाला क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि विजयनगर साम्राज्य के शासक कौन थे। शासक थे दो भाई थे, प्रथम शासक थे, पहला था हरिहर तथा बुक्का। ये दोनों हरिहर बुक्का, हरिहर हरिहर राय हरिहर राय और बुक्का राय, ये दोनों विजयनगर साम्राज्य के प्रथम शासक थे और ये दोनों दोनों ही भाई श्री कृष्ण के भक्त थे और उन्हीं की प्रेरणा से अधर्म का विनाश और धर्म की स्थापना करना चाहते थे। अंत में कृष्णदेव राय विजयनगर के सर्वाधिक कीर्तिवान राजा थे। वे स्वयं कवि और कवियों के संरक्षक थे। तेलुगु भाषा में उनका काव्य अमुक्त माल्यद साहित्य का एक रत्न है। कृष्णदेव राय का तेलुगु भाषा में उनका एक काव्य था अमुक्त माल्यद साहित्य, जो कि एक रत्न है। इनकी भारत के प्राचीन इतिहास पर आधारित पुस्तक वंश चरितावली तेलुगु के साथ साथ संस्कृत में भी मिलती है। राजा कृष्णदेव राय द्वारा संस्कृत और तेलुगु में एक प्रसिद्ध पुस्तक है वंश चरितावली। इनके द्वारा भारत के प्राचीन इतिहास के संबंध में वंश चरितावली लिखी गई थी। संभवतः तेलुगु का अनुवाद ही संस्कृत में हुआ। प्रख्यात इस इतिहासकार तेजपाल सिंह धामा ने हिंदी में इनके जीवन पर प्रामाणिक उपन्यास आंध्रभोज लिखा है।
एक प्रख्यात इतिहासकार हैं तेजपाल सिंह धामा। इन्होंने हिंदी में उनका एक उपन्यास लिखा था आंध्र भोज के नाम से। तेलुगु भाषा के आठ प्रसिद्ध कवि इनके दरबार में थे जो अष्टदिग्गज के नाम से प्रसिद्ध थे। स्वयं कृष्णदेव राय भी आंध्र भोज के नाम से विख्यात थे। जैसे कि तेलुगु भाषा के आठ प्रसिद्ध कवि थे, इनके दरबार में थे। कृष्णदेव राय के दरबार में तेलुगु भाषा के आठ प्रसिद्ध कवि थे और जिनको अष्टदिग्गज कहा जाता था। यह वाला क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि अष्टदिग्गज किन के दरबार में थे। अष्टदिग्गज का अर्थ होगा कि आठ प्रसिद्ध कवि जो कि कृष्णदेव राय के दरबार में थे। इसी के साथ आज का हमारा ये वीडियो कंप्लीट हो जाए। Thanks for watching and keep supporting. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।